मैं देवरन बोल रहा हूं यह देखे मेरे पास एक यह मोनीटर का पैनल आया है यह 18.5 का पैनल है यह इसका मैं प्रोब्लम दिखा रहा हूं दिखिए यह बिलकुल हॉइट स्क्रिंड में है मैंने लाइन दे दिया है इसमें हॉइट डिस्प्ले है मैंने इसमें एक युनिवर्सल बोड लायकर रखा है मैंने अभी इसमें लाइन नहीं दिया है मैं लाइन दे रहा हूं देखिए रिडिन इंडिकेटर जला है यह ग्रीन हो गया है अब डिस्प्ले कितब देखें यह क्या हो रहा है स्टेंवाइज छोड़ रहा है रिपीटी बैक हो रहा है और स्क्रीन में क्या एफेक्ट हो रहा है यह देखिए थोड़ा सा आना की कोशिश कर रहा है लेकिन वह आके चला जा रहा है और यहां पर स्टेंवाइज लाइट भी बैक हो रहा है इसका मतलब क्या हो रहा है इसमें साहिद साप्लाई लाइन में इसका जो पैनल साप्लाई है साप्लाई लाइन में साहिद कुछ शॉट है इसकी वज़ा से ये सेट स्टेंडबाई बैक हो रहा है मैं अभी जो दिखाऊंगा जो प्रोसेस मैं ये जेक मैं भाइटल प्रोसेस छर्थ काहलें में इसका सब्लेल लाइन में लुक्त दीखा हूँ आ Potter मालूम हो रहा है कि सिकेल औरliers लायन में कि एखतेया प्यागारों आ रहा है कि सभाड़ों चला भी जा रहा है कि ठोड़ी सिरा है मतलब इसका साप्लाई लाइन में कोई ना कोई स्वाट है जिसके बाज़ा से यह सेट स्टेंडबाई में बैक हो रहा है अभी मैं जो प्रोसेस दिखाऊंगा जो में मेरा दिखाने का मक्सद है इसी लाइन का मैं अभी सथ है किना यह भी दिखाऊंगा और जो में चीज यह तपर इसलिया करते हैं यह प्रोसेस में आज इस विदियो में दिखाऊंगा यह अभी सेट हॉय डिस्प्रे में है और मैंने जो देख रहा है यहां पर इसका supply voltage भी थोड़ी सी आ रहा है लेकिन चला जा रहा है और इसका standby indicator भी on off हो रहा है क्योंकि यह supply line अभी sorting है यह supply line कहां पर सोट है और कौन सोट है और सोट कैसे remove करेंगे यह पूरा तरीका मैं अभी में दिखाओंगा देखते रहें मैं दिखा रहा हूँ यह वीडियो पूरा तक देखना देखने से पता चलेगा यह सोट कैसे remove करते हैं सब को maximum technician को इसक में थोड़ा knowledge नहीं होते है supply line है supply line में 3 PF दिखा हुआ है 3 PF के बाद यह कोईल कोईल से यह वीडिटी डायोट है डायोट का उधर फिर 3-4 PF लागा हुआ है इसमें से कोई भी अगर सोट हो तो यह supply बैट जाएगा इसलिए यह सब एक एक करके remove करने से थुड़ा परिशन हो सकते है इसलिए यह इसमें एक सोट का टिप्स है जो सोट कौन सा पी एप और कौन सा पार्स सोट है यह ढूनने का एक असन तरीका है वह तरीका ही आज मैं अब लोग को दिखाऊंगा देखते देखें देखें फ्रेंस मैं अब दिखा रहा हूं इसमें जो सोट था है यह सोट का इसे दिम्यूपरमगा और सोट जो है वह दिखा रहा हूं देखें यहां पर क्या दिगरा था यहां पर सप्लाई आके बैठ जा रहा था मैंना यह मिटर को कॉंटिनुटी रेंज पर रखा है मैं अभी इसको एक ट्रॉप को ग्राउंड कर रहा हूं और इसका सप्लाई लाइन इसमें टाच का रहा देखें यह सप्लाई लाइन पूरा शॉट इन है और सप्लाई लाइन कहां कहां से जा रहा है यह दिखें यहां पर यह ठ्यूज लगा हुआ हुआ है इसका इधार यह सप्लाई लाइन में जो पी एफ है इसे लाइन पूरा शॉट दिखा रहा है और उसके बाद यह सप्लाई यह कोईल पे इन हुआ है और यहां से यह डायोट का एनोड साइड है और क्याथोड साइड में कुछ स्वाट नहीं है मतलब एविरिडी आउटपुट में कुछ स्वाट नहीं है लेकिन इसका सप्लाइ लाइन पुरा स्वाट है दोने की तरह यह पुरा स्वाट है अभी स्वाट रिमूब का ऐसे करेंगे यह दिखना है और बाकी कहीं पे कुछ स्वाटिंग नहीं है पर जहां जितना अट्पूट में कोईा कहा हां स्वाटिंग नहीupp यह ऐब सापलाई लाइस यहीव ओर और कहा से जा रहा है यहां पूलोटर लगा वहा इस रेगुलोटर पे इन होता है यहां पे इन होता है लेकर इसका आउट पुड में पे में कुछ रर्च नहीं है मतलब इसी लाइन पे जो जो इन एक उड़र अनौल अहीं हमें से लगा है इहां पे 1, 2, 3 लगा है ये 3 पेभर में से सालिट अ・ बर्च प्रर३र पुल si कैसरücht में भूनूंगा इसमें कौन सा पी एफ शॉट है यह तरीका मैं अभी अब लोग को दिखा नहां हो देखिए इसलिए मैं अब लोग को पुरा लाइब दिखाने की कुछिस कर रहा हूं मैं पहले क्या करूंगा इसका अपर जितना कॉम्पोनेंट है यह पी एफ पे यह पी एफ पे और इसका पास जो पी एफ है इसमें और वो सबलाई सिदा गाया है यह जो डिशिल डिशी आईसी है इसमें मैं इसका उपर भी पेस्ट लगा दिया है और यह फ्यूज पे तो लगाने का कोई जुरूत ही नहीं है अभी मैं जिसकी मदद से यह स्वाट निकल लूँगा यह है स्वाट किलर यह मैंने मेरे हाथों से बनाया है यह जो टोसलाइट का बैटरी मिलता है रिचर्जेवल यह 3.7 वूल का और 1.5 अमपेर का बैटरी है यह मैंने तीनो बैटरी को लेके लागाया है अभी यह 3.7 वूल्ट यह 3.7 वूल्ट फाइव अमपेर का बैटरी 4.5 अमपेर का हो गया है अभी इसकी मदद से मैं इसका स्वाट निकल लूँगा यह देखें मैंने तो पेस्ट तो लागा दिया है अभी क्या करना है देखें यहाँ पर जो मैक्सिमम चांस है यह तिनो पीएम में से कोई एक पीएम शोट होगाया है इसका बज़े से यह सप्लाइ लाइं ड्रॉप हुआ है मैं इसका बैटरी कनेक्शन को यह नेगेटिव प्रॉप पे कनेक्ट किया और पॉज़ेटिव प्रॉप को यहाँ पे पकाल लिया है अभी देखें वोल्टेज कितना दिखा रहा है अभी मैं नेगेटिव प्रॉप को यहाँ पे ग्राउंड पे कनेक्ट कर रहा हूँ देखें नेगेटिव प्रॉप को ग्राउंड पे कनेक्ट कर दिया और पॉज़ेटिव प्रॉप को यहाँ पे हाथों में पकाल के रखा है अभी supply point में टाच करूँगा मैं जब टाच करूँगा तब यह पीएप की तरफ देखिएगा जो पीएप इसमें सोट होगा उनमें से यह जो पेस्ट लगाया है यह पेस्ट गल जाएगा और पता चलेगा कौन सर पीएप सोट है इसमें देखिए मैं टाच कर रहा हूँ आगी यह देखिए एक पीएप गलना सुरू हो गया है यह वाला जो पीएप है सेकेंड जो पीएप है और इसका सप्लाई थोड़ा ड्रॉब होते जा रहा है यह देखिए यह दोनों पीएप सोट है यह दोनों का गल गया है यह देखिए मैं यहां पर लगा रहा हूँ यह दोनों भी निकल गया है यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह दोनों पीएप सोट नहीं दिखा रहा है यह दोनों निकल गया है मतलब यह पिएप सोट है मैं अभी इसको रिमूब करूंगा रिमूब करके देखिए इसमें सोट निकला है के नहीं देखिए मैं दिखा रहा हूं यह प्रोसेस में अभी लाइब दीखा रहा हूं दिखेंगे दिखेंगे परेंट्स मैं SPF को ब्लू आर को मतद से उपन करूंगा अभी मैं यह पीप को निकाल लिया अभी मैं यह पीप को निकाल लिया है को चेक करकर दिखा रहा हूँ और इस लाइन पर और कोई स्वाट है क्या नहीं अभी मैं इसमें कोई स्वाट नहीं है और एक साइड इसमें डायोड्रेंस हो रहा है अभी इसमें कुछ स्वाटिंग नहीं है लेकिन यह पीप को देखिए यह पीप पूरा स्वाट हो गाया है इसमें कुछ स्वाट नहीं है यह मैं लोंस पर दो स्वाटिंग पर रखके दिखा रहा है और इसमें कोई स्वाटिंग नहीं है मैं डायोड का रेंज पर पीट रखके दिखा रहा हूं इसमें और कुछ स्वाट नहीं है और कुछ अगर स्वाट होगा तो और एक बार मैं यह स्वाट क्लियर की मदद से मैं और एक बार चेक करूंगा और कोई स्वाट है का नहीं कि यह लाइन में अगर कोई स्वाट होगा तो यह वोल्टेज थोड़ा बैट जाएगा अब इसमें फोर वोल्ट है मैं इधर ग्राउंड पर टाच किया है उसके बाद इधर मैं दे रहा हूं देखिए ओना यह फिर्फ यह थ्री पॉइंट नाइन जिरो हो गया है इसका मतलग इसमें और थोड़ी सी भी कहीं पर स्वाट हो सकता है कि अधिया नहीं और यहां पे कोई शॉट ने यह 3.96 भोल्ट अभी प्रेजन्ट है मतलब इसका शॉट निकल चुका है मैं अभी इस पे लाइन दे कर दिखा रहे हूं यह सेट चालू हुआ कि नहीं इस तो हॉइट डिस्प्ले में था कि इसको मैं दिखा रहा हूं देखें देखें इसका सप्लाय भी आ गया है 5 बोल्ट और निचे डिस्प्ले भी आ गया है वो मैं दिखा हूंगा और यह देखें इसका मतलब यह तेरा वोल्ट एविरिटी बन गया है और इसमें सब कुछ भोल्ट जबी सायत बन गया होगा क्योंकि निचे मैं दिख रहा हूं यह डिस्प्ले आ गया है और यह स्वाट अभी पुरा रिमूग हो गया है अभी मैं डिस्प्ले की तरफ दिखा रहा हूं डिस्प्ले आया कि नहीं कि दिखें फ्रेंट्स मैंना अभी शेट पर लाइन दे दिया है और यहां पर दिखें ब्लू बैक भी आ गया है कि यह नो सिगनल आ गया है और यह जो बिस्टन बाई रिपीट हो रहा हता है यह दिखें अभी इंडिकेटर कॉंटिनस जल रहा है कि यह जल रहा है और मेरा डिस्प्ले साइज से आ गया घर मेना अभी इसका जो सोर्ट करने का पूराता दि इकआ ठिकाया मैंने दिखा दिया है कैसे यह स्वा्ट रिमूब करते है यह दिखें यह प्सकूल पुरा सौट हो गाए है मैं अभी इसको निकल दिया लेकिन इसमें एक पीएप मैं लगा भी दूँगा इसमें और किसी किसी को बहुत सरा कोस्टेन आता है यह जो पीएप निकलते हैं पीएप का भैलू कैसा होता है क्या होता है और इसमें क्या लगाऊंगा मैं अभी बुल्डा हो यह जो पीएप हम लोग निकलते हैं इसको साइज का कोई भी अगर पुराना स्कलर से मिले तो इस सेम साइज का ही इस पर लगाना पड़ेगा लगाने से यह काम हो जाएगा कि तो थांके दोस्तो प्राचिंग मैं वीडियो